असलाम उलेकुम माई डियर फ्रेंज, मैं अब्दुलकयूम और आज हम पिसकस करने वाले हैं कि Software Engineering क्या होती है आपको पता है कि हमारा कोर्स Android Software Engineering का है और हम जो Software बनाएंगे वो जो हमारे Software होंगे वो चलेंगे को से प्लेटफर्म पे? एंड्रोइट पे ठीक है और आप जावा को यूज करते हुए डेक्स्टॉप साफ्टियर बना सकते हैं या किसी और प्रेटफॉर्म्स जैसे मैक हो गया उसके लिए भी डिवलमेंट कर सकते हैं लेकिन हम इस कोर्स में फोकस करेंगे कि हमारा हमार जो सॉफ्टियर से पहले ज अब जो जावा है फकान कैसे करती है ठीक है तो उसके बाद हम जब रॉर्फियर के तरफ जाएंगे तो हमारा जो मेन फोकस होगा कि हमेंจะ कासे बनाए जाते हैं ठीक है तो यह चोशॉफ्टिश हैं कि उस अप्रोच्छिस होती हैं मतलब जो हमारे clients के requirements हैं कि वो क्या चाहता है, वो कौन सा software चाहता है तो उनको, उनके मताबिक softwares को design कैसे कर सकते हैं build कैसे कर सकते हैं test कैसे कर सकते हैं और softwares को analyze कैसे करते हैं ये सारी चीज़ें हम software engineering की field परते हैं software engineering computing field है ठीक है software का नाम आ गया तो एक engineering field है जिसमें बहुत सारे field हैं जैसे civil engineer हो गया, उस्कषर उज्ट इन्जनियर हो गया, जो civil engineer होता है वो building या bridges के design बनाता है और जो softget ऑर इजिण होता है वो software के design बनाता है Design डिजँआइन बनाने के बाद हम वो हमें बताता है कि हमारा जो software होगा design कैसे होगा और जो develop कैसे होगा और हमारा जो client है वो क्या चाहता है उसके मताबिक हम software बनाते हैं ठीक है तो और software बसका main goal जो होता है software engineering का वो creation improvement और maintenance के तरफ होता है कि हमारा software यह तीन जो के basic principles है creation के तो इन पे पूरा कैसे उतर सकता है और maintain मतलब हमारा जो software बना हुआ हुआ है उसको कोई bug तो नहीं है कोई improvement है तो क्या हम उससे improve करें या तो software engineer जो होता है वो उसकी software की जो bugs के मताबिक उनके solution देता है में कि इसको हम improve कैसे कर सकते हैं यह भी हमें बताता है कि हम एक client होता है उसको उसकी जो रुकारिमेंट्स हैं उसको हम एनलाइज कैसे करें ठीक है और उनके मुताबिक एक अच्छा रिलाइबल और वेल वीडेबल कोड कैसे लिखें और उनको टेस्ट कैसे करें सॉफ्टियर्स को और यह सारे काम एक सॉफ्टिय इंजिनेरिंग की डिसिप्लैन में पड़ते हैं जो कि कंप्यूटिंग डिसिप्लैन है ओके आई होब कि आप समझ के होंगे कि सॉफ्टिय इंजिनेरिंग क्या होती है अगर आपको इसके मुताबिक कोई भी क्यूरी है तो आप मुझे कॉमेंट कर सकते हैं ठीक है और हम आगे इसको जो सॉफ्टिय इंजिने रहे थे और उर्दू सीरीज के लिए मैंने सोचा है कि हम छोटे चोड़े लेक्चर्स बनाएंगे सर्फ एक एक टॉपिक या दो दो टॉपिक है तो अगला चो लेक्चर होगा हमारा हम डिफाइन करेंगे यह डिसकस करेंगे कि सॉफ्टिय इंजिनेर क्या होता है ठीक है तो इस लेक्चर के लिए इतना ही और अगर आप हमारे चैनल पर न्यूँ है तो प्लीज हमें सपोर्ट करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकाम को हिट करें ताके हमारे जो न्यूँ आने वाले चैनल लेक्चर्स हैं डिसकेशन्स हैं आपको मिल सकें थैंक्यू और बाइब